बहुत सीधी सी बात है, लक्ष्य वही है जो आपको आपके करीब ले जाए। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान से सुनना। लक्ष्य वही है जो आपको आपके करीब लेके जाए। आप जरा ध्यान से ऑब्जर्व करो, हमारे सारे लक्ष्य ऐसे दिए गए हैं जो हमें हमसे दूर करते हैं। हमने पिछले सेशन में भी इसकी चर्चा की। यह ये कर लोगे बेटा तब खुशी मिलेगी, कर लिया तो कहा नहीं नहीं अभी तो तुम उस गोल पोस्ट पे पहुंचे नहीं, एक नया गोल पोस्ट दे देंगे फिर तुम्हें तुमसे दूर कर देंगे। नहीं बेटा ये वाला कोर्स कर लो तब जिंदगी में खुशी आएगी, ये वाली डिग्री ले लो, ये वाली नौकरी कर लो, नौकरी मिल जाएगी नहीं खुशी आई, ये कर लो, वो, ये देख रहे हो आप। और ऐसे तो अंतिम समय तक खुशी नहीं आती। तो we are postponing our life all the time, और वो postponement is nothing but the goals of life. अरे life is here and now, life is here and now, here is the place, now is the time, and our mind is the function of time and space only. Our mind is the function of time and space only. Time is now, space is here. X, function of x comma t. तो इस बात को समझना है, जहां हो वहीं पे पूरे हो जाओ ना। हम तो डिवाइडेड रहते हैं, जहां हैं वहीं तो नहीं है, बाकी दुनिया भर में होते हैं। एब्सकॉन्डेड पीपल, खोए खोए, मन कहीं और, शरीर कहीं और, दिल कहीं और, दिमाग कहीं और। जिंदगी बस दिख रही है बाहर से फिजिकल फॉर्म में कि एक साथ है, जिंदगी तो इतनी बिखरी हुई है। और जब आप बिखरे हैं तो आपकी एनर्जीज भी बिखरी हुई हैं, और जब एनर्जीज बिखरी हैं, अलग-अलग डायरेक्शन में है, वो यूनिडायरेक्शनल है ही नहीं है, तो रिजल्ट कहां से नजर आएगा? And that is the difference between motion and action. हमारी जिंदगी में एक्शन तो हमें बहुत नजर आ रहा है, बट मोशन नजर नहीं आता। बच्चा कहता है यार मेहनत तो कर, मां बाप भी कहते हैं यार बच्चा हमारा बहुत मेहनत कर रहा है, बच्चा भी सोच रहा है मैं भी यार मेहनत तो कर ही रहा हूं, रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा? रिजल्ट, मेहनत अलाइंड नहीं है ना। दिक्कत यह है कि आप जो भी कुछ इनपुट पूरे दिन में अपने आप को देते हैं, एक बार ऑब्जर्व जरूर करें। जो भी आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बात कर रहे हैं, जो आपके साथी संगी हैं, जिस तरह की आपकी संगति है, आप जरा ऑब्जर्व करें। अगर ये चीजें आपको आपके लक्ष्य के करीब लेकर नहीं जा रही तो एक बात तो बहुत क्लियर है, लक्ष्य से दूर तो बिल्कुल कर रही हैं। और हमें क्या लगता है कि ये पढ़ाई करके या ये नोट पढ़ करके सिलेक्शन हो जाएगा या क्लास अटेंड करके सिलेक्शन हो जाएगा। अरे क्लास के लिए मेरे साथ कितनी देर मिलोगे? घंटे, दो घंटे, भाई चौबीस घंटे में बाकी के बाईस घंटे तो आपके साथ हैं। अब मुझे थोड़ी पता कि आप उनमें क्या करते हो। हम भी उन्हीं बच्चों, वो बच्चे जो कि टॉप करते हैं या सिलेक्शन लेके आते हैं, उनको भी हम ऐसे ही पढ़ाते हैं, और जो नहीं ले पाते उन्हें भी पढ़ाते हैं। उनको जाकर के कान में कोई गुरुमंत्र तो नहीं दे रहे। तो इसका क्या मतलब है कि रिजल्ट के लिए हम ज्यादा जिम्मेदार नहीं है, हम सिर्फ एक पुश कर सकते हैं, हम हेल्पिंग हैंड हैं, हम हेल्प कर सकते हैं आपको। आप हेल्प रिसीव कैसे करते हो ये आप पे डिपेंड करता है, ये आप पे डिपेंड करता है। हम इस भी गलतफहमी में रहते हैं जिंदगी भर कि हमारे इस जीवन के इस हाल के लिए कोई और जिम्मेदार है, और ये जिम्मेदारियां दूसरों पे ठीकरा फोड़ते हुए बीत जाती है कुछ लोगों की। तो अरे भाई दूसरा जिम्मेदार होता तो सबके लिए जिम्मेदार होता है ना। देखो बहुत ही सिंपल सा केस है, जब कोई स्कूल या कॉलेज कोई भी एग्जाम का एक सीन ले आप दिमाग में, there are fifty students, they are writing the same paper, सबके लिए पेपर भी सेम है, टाइम भी सेम है, जगह भी सेम है, बट जब रिजल्ट आता है तो कोई टॉप करता है, कोई फेल करता है। और जो टॉप करता है वो ये कहता है यार पेपर तो बहुत ईजी था, और जो फेल करता है वो पेपर सेटर को चार श्लोक सुनाता है कि पता नहीं क्या बनाया था पेपर में यार। अरे आप तारीफ के चार बोल बोले या श्लोक सुनाए पेपर सेटर को या टीचर को, यार उसके हेल्थ पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आपका रिजल्ट इस पे डिपेंड करता है कि उस एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे के पेपर में आप कैसे थे और आपने उस पर्टिकुलर सिचुएशन को किस तरीके से रिस्पॉन्स किया। जिसने बेहतर रिस्पॉन्स किया उसका बेहतर रिजल्ट आया।
और उसको पेपर उसको पेपर आसान लगने लग गया, क्योंकि उसकी तैयारी बेहतर थी। हर चीज पीछे से कनेक्टेड है ना। तैयारी बेहतर थी, पेपर आसान था, आप पहले से पढ़ के नहीं आए थे, आपने कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पढ़ के आए थे, पेपर में कुछ और आ गया। अब शुरू के दो क्वेश्चन आपने देखे, वो बिल्कुल जो आप नहीं पढ़ के आए वहीं से आया, अब आपका मूड हो गया खराब। अब जो आता हुआ है, क्योंकि वो भी आता तो था नहीं, रट के ही आए थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो फिर वो भी भूलने लग जाता है, फिर सोचते हैं छोड़ो ही अब, फिर ठीक रहा दूसरों पे फोड़ने लग जाते हैं। अपना काम ढंग से करना नहीं, ठीक रहा हम दूसरों पे फोड़ते हैं। तो अपनी काम को ईमानदारी से करिए, दूसरे के साथ कितना ईमानदार रहना वो आपकी चॉइस है, वो आप डिसाइड करें, बट अपने साथ अगर आप हंड्रेड परसेंट ईमानदार नहीं है तो आपसे धोखा से बड़ा धोखेबाज और कोई नहीं है अपने लिए। हम धोखेबाज किसको कहते हैं भाई? अरे धोखेबाज वही तो है जो वादा करता है और वो पूरा नहीं करता। आप में से बहुत सारे लोगों का ये एक्सपीरियंस होगा कि जो सुबह आप अपने आप से वादा करते हैं, जैसे अभी सेशन के बाद बहुत सारे लोगों में क्रांति आ जाएगी, कुछ खतरनाक वादे करेंगे, लेकिन सुबह उठते ही वो वादा दफन हो जाएगा, वो वादा दफन हो जाएगा। बस यही प्रॉब्लम है। तो फिर आप अपने ही अंदर कमजोर होने लग जाते हो कि मैंने सुबह अपने आप से खास वादा किया कि आज तो मैं ये नहीं करूंगा, लेकिन शाम होते होते आप कर ही जाते हो। और फिर आप अपने अंदर धीरे धीरे ऐसे ही वीक हो जाते हो, आपको लगता है यार मुझसे तो नहीं हो पाएगा, और यही तो था धोखेबाजी। तो किसी का मोटिवेशनल लेक्चर सुनकर के बूस्ट नहीं आएगा, फिर वो थोड़ी देर मामला अंदर से ठंडा है, आप फ्लैश बाहर से मार रहे हैं, तो फ्लैश बाहर आएगा, थोड़ी चमड़ी जलेगी, आह, जोश आएगा, फिर तुरंत ठंडा हो जाएगा, क्योंकि अंदर से दिया बुझा हुआ है। तो अंदर से दिया जलाइए, आपके motivation के सोर्स आप ही हैं, किसी और को ज्ञान देने की जरूरत नहीं है। अपने डेली लक्ष्य बनाओ, छोटे लक्ष्य बनाओ, डेली के बनाओ, सुबह बनाओ, शाम तक अचीव करो, और स्मार्ट गोल्स बनाओ, वो बहुत जरूरी है, जो रियलिस्टिक हो, जो रियलाइजेबल हो। धीरे धीरे जिंदगी आगे बढ़ती है ग्रेड पैटर्न में। जीरो से सीधा फिफ्टी पे नहीं पहुंचोगे, जीरो से टेन का बनाओ, टेन से ट्वेंटी का बनाओ, वीकली बनाओ। अपने आप आपसे ज्यादा कॉन्फिडेंट कोई नजर नहीं आएगा उस हॉल के अंदर, बिकॉज आपके अंदर मतलब खुद का कॉन्फिडेंस है वो, यार जो वादा करता हूं अपने आप से सुबह शाम तक निभाता हूं, रात में अच्छी नींद आती है, फिर फिर सुबह अगला थोड़ा सा स्टेप बढ़ा दो, फिर उसको भी अचीव कर लोगे। धीरे धीरे इस तरह से कैपेसिटी बिल्डिंग आपकी शुरू होती है। इन बातों पर ध्यान रखिएगा।